हेलो नमस्कार जी, आप सभी का YouTube channel education knowledge TV पे हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे आप सभी? जी हां, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आ रही है। अभी अभी 10 मिनट पहले सरकार ने बहुत बड़ा फैसला ले लिया है। आने वाली रक्षाबंधन यानी कि 30 अगस्त को आपको कुछ बड़े जो बदलाव है वो देखने को मिलेंगे। बहुत बड़ा तोहफा भी आपको देखने को मिलेगा। जी हाँ, महिलाओं को आपको बताने वाले हैं कि महिलाओं को खास करके इस बार तोहफे दिए गए हैं, जिसमें बारह हज़ार रुपये तक आपको दिए जा रहे हैं। वही मैं आपको बताऊंगा एलपीजी व बिजली आपको किस प्रकार फ्री मिलने वाली है। अगर आपका bpl ration card बना हुआ तो आपको डबल राशन व दो लाख रुपए आपको किस प्रकार मिलेंगे, पूरी इन्फॉर्मेशन जानेंगे इसी वीडियो के माध्यम से। वीडियो को देखें अंत तक, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने राज्य, अपने गांव या शहर का नाम जरूर कमेंट करके बताएंगे कहां से हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं। सबसे पहले मैं बता दूं, आने वाले रक्षाबंधन 30 अगस्त को जितनी भी महिलाएं हैं उनको सबसे बड़ा तोहफा दिया गया है रेलवे व बसों में। भाई रेलवे में तकरीबन 25% आपका जो किराया है वो माफ़ रहने वाला है। भाई मैं आपको बता दूं, अगर आप बसों में कहीं पे भी आ जा सकते हैं, आपको कोई भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। जितनी भी रोडवेज बसें हैं, जितनी भी प्राइवेट बसें हैं, कहीं पे भी आप आ जा सकती है। आप एक महिला हैं तो आपको ये भी किराया देने की ज़रूरत नहीं है। आने वाले 30 अगस्त व 29 अगस्त दो दिन के लिए आपका किराया पूर्णतः माफ़ कर दिया गया है। अगली जो बड़ी खबर आ रही है वो भी महिलाओं के लिए ही है। जी हाँ, महिलाओं को अब हर साल बारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे, यानी कि एक महीने में एक हज़ार रुपये हर साल आपको बारह हज़ार मिलेंगे, हर महीने एक हज़ार के हिसाब से, यानी कि लाडली बहना योजना के तहत आपको ये जो पैसा है ये मिलने वाला है। आपके बैंक अकाउंट में हर महीने एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए जाएंगे। आपको मैं बता दूं, ये जो स्कीम है ये मध्य प्रदेश गवर्नमेंट्स ने लॉन्च की थी। अब केंद्र सरकार विचार कर रही है कि पूरे देश भर में इसी प्रकार की कोई जो योजना है उसको लॉन्च किया जाए। लोकसभा चुनाव 2024 को देखते हुए मोदी सरकार कुछ बड़ा एक्शन ले सकती है। अगली जो बड़ी खबर आ रही है वो बड़ी ही महत्वपूर्ण है, आपके काम की खबर है। अगर आपका ration card बना हुआ है, BPL है और आप एक महिला हैं तो वही खुशखबरी आपकी। आपको मैं बता दूं, अब महिलाओं को पाँच हज़ार रुपये सिलाई मशीन योजना के तहत दिए जा रहे हैं। जिन्होंने पहले फॉर्म भरा था उनके पैसे भी जारी कर दिए गए हैं। यानी कि भाई सिलाई मशीन योजना 2023 के तहत जिन्होंने भी पहले फॉर्म भर रखा था उनके जो पैसे हैं वो उनके जो बैंक अकाउंट में जारी कर दिए गए हैं और नए जो पैसे हैं वो भी जारी होने वाले हैं। अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप भर सकते हैं। 31 अगस्त इसकी लास्ट डेट रखी गई है। अगली जो बड़ी खबर आ रही है वो भी बड़ी ही महत्वपूर्ण है और एलपीजी यूज करने वालों के लिए है। चाहे आप गरीब परिवार से हैं, चाहे मिडिल क्लास परिवार से हैं, आपको अब 1 सितंबर से एलपीजी पर बड़ा फैसला जो देखने को मिलेगा। तकरीबन पचास रुपये से डेढ़ सौ रुपये की जो एलपीजी सिलेंडर है उसमें कटौती करने की तैयारी में है मोदी सरकार। लगातार 3 से 4 महीने में जो गैस सिलेंडर के जो दाम है वो स्थिर बने हुए हैं, ना बढ़ रहे थे ना घट रहे थे और तकरीबन बारह सौ रुपये के आसपास पूरे देश में गैस का जो सिलेंडर है वो मिल रहा है। आपको मैं बता दूं, अब मोदी सरकार इस पर जो कुछ कटौती है वो करने जा रही है।
अगली जो बड़ी खबर है उसके लिए आपको मैं बता दूँ, तकरीबन दो करोड़ महिलाओं को, जी हाँ, और दो करोड़ महिलाओं को ये जो एलपीजी जो सिलेंडर है वो बांटे जाएँगे और जिसमें bpl ration card धारकों की जो महिलाएँ हैं उसको इसमें जोड़ा गया है। आपको मैं बता दूँ, दो करोड़ महिलाओं को अब जो दो एलपीजी गैस सिलेंडर है वो मिलने वाले हैं। उसके साथ साथ आपको गैस का चूल्हा बिल्कुल ही मुफ्त में मिलने वाला है। अगली जो बड़ी खबर आ रही है वो बड़ी ही महत्वपूर्ण है, बिजली को लेकर है। जी हाँ, अब ग्रामीणों में यानी कि गाँव में भी 24 घंटे बिजली आपको दी जाएगी, बिजली की जो आपूर्ति है उसको किया जाएगा। आपको मैं बता दूं, अब बिजली भी आपको सस्ती मिलने वाली है। जिस प्रकार से काफ़ी सारे राज्य 100 यूनिट से 300 यूनिट तक की बिजली है वो फ्री दे रहे हैं। इसी को अब मोदी सरकार भी आगे कुछ आपको बड़ा फैसला देने वाली है। और आपको मैं बता दूं, जितने भी ration card उपभोक्ता हैं उनको इसका सबसे पहले फ़ायदा होगा, यानी कि गरीब परिवारों को इसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तकरीबन आपको मैं बता दूं, 100 यूनिट तक की आपको जो बिजली है वो फ्री मिल सकती है। वहीं काफ़ी सारे राज्य आपको आधा रेट में बिजली प्रोवाइड करवाएंगे। काफ़ी सारे राज्य ऐसे हैं कि आपको तकरीबन तकरीबन पिचहत्तर प्रतिशत जो माफ़ के तौर पर, यानी कि 25% ही आपसे बिजली का जो दाम है वो बढ़वाने और भरवाने वाले हैं, यानी कि बिजली भी आपको मात्र फ्री के मात्र की ही हो जाएगी। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, नए कनेक्शन भी आपको बिजली के दिए जाएंगे जो कि बिल्कुल ही फ्री दिए जाएंगे। अगर आप BPL बना हुआ है और कनेक्शन अभी तक ये आपका ले नहीं रखा है तो आप ले सकते हैं, आपका बिजली का कनेक्शन बिल्कुल ही फ्री मिलने वाला है। अगली जो बड़ी खबर आ रही है वो भी ration card उपभोक्ताओं के लिए है। डबल राशन आपको दिया जाएगा। जी हाँ, उन उन राज्यों में दिया जाएगा जिन्होंने बाढ़, भूकंप से, महामारी से, किसी भी प्रकार की जो त्रासदी हुई है उससे उनके घरों को, उसके साथ साथ उनके जो आशियाने हैं, उनका जो रहन सहन है, सबको तबाह किया है। उनको अब मोदी सरकार कुछ राहत दे करके उनको तकरीबन डबल राशन दिया जाएगा। और काफ़ी सारे राज्य ऐसे भी हैं जहाँ पर पूरी किट तैयार कर ली गई है। किट में आपको सरसों का तेल, चीनी, नमक, मसाले व आपको दालें भी मिलने वाली है। आपको मैं बता दूँ, ये जो किट करने तैयार करने वाला जो राज्य है वो सबसे पहले राजस्थान है, जिसमें राजस्थान गवर्नमेंट्स आपको एक किट प्रदान कर रही है। उसके साथ साथ यूपी की बात करें तो यूपी सरकार ने भी जितनी भी राशन की दुकानें हैं वहाँ पर अब आपको जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो भी आपको यूज करते हैं, यानी कि सरसों का तेल, चीनी, मसाले, जो भी आप यूज करते हैं अपनी रसोई में, उन सभी को सामान को आप उचित रेट पर भी खरीद सकते हैं। दूध भी आपको उचित रेट पर अब मिलने वाला है यूपी की बात करें तो भाई। और पूरे देश भर की बात करें तो पूरे देश भर में अलग अलग जो नियम है वह लागू किए जा रहे हैं। काफ़ी सारे राज्य आधार कार्ड को अब ration card के साथ लिंक कर रहे हैं ताकि आप देश के किसी भी कोने में अगर आप रहते हैं किसी राज्य में और कमाने के लिए किसी राज्य में जा रहे हैं, आप एक गरीब परिवार से हैं, तो आप वहाँ पर भी अपना राशन ले सकें। आधार कार्ड के साथ ration card को लिंक किया जा रहा है। अगली जो बड़ी खबर आ रही है वो बड़ी ही महत्वपूर्ण है, वो है वही आवास योजना को लेकर। तकरीबन आपको मैं बता दूं, BPL जिनका भी बना हुआ है, अगर उनके पास मकान नहीं है, किसी भी प्रकार का मकान नहीं है और उनको अब मकान बनवाना है या फिर मकान के पैसे हैं वो लेने हैं तो फार्म भरा जा रहा है भाई। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आपको दो लाख साठ हज़ार रुपये तक का जो पैसा है वो सरकार देने वाली है। आपको मैं बता दूं, पहले जिन्होंने फॉर्म भर रखा था, जिसमें दिव्यांग जितनी भी हैं और उसके साथ साथ जितनी भी विधवा महिलाएं हैं उनके जो पैसे हैं वो सबसे पहले जारी किए जाएंगे। तकरीबन आपको बता दूं, रक्षाबंधन पर आपको ये तोहफ़ा मिल सकता है और तकरीबन आपके जो पैसे हैं दो लाख साठ हज़ार के बीच में जारी किए जा सकते हैं। वहीं सौ यूनिट से तीन सौ यूनिट तक की आपकी बिजली भी फ्री की जा सकती है। आपको मैं बता दूं, आपको अब बिजली भी मिलने वाली है, क्योंकि आपको मकान तो मिलेगा ही। काफ़ी सारे राज्य मकान दे रहे हैं, काफ़ी सारे राज्य सौ गज का प्लॉट देंगे, काफ़ी सारे राज्य आपको बना बनाया मकान, उसके साथ शौचालय ये दे रहे हैं भाई, ठीक है। और काफ़ी सारे राज्य आपको मकान के पैसे प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो ये तो आपका राज्य पे निर्भर करेगा कि आपका राज्य आपको पैसा देने वाला है या फिर आपको मकान देने वाला है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत मकान भी बना रखे हैं। मकान की जो चाबियां हैं वो भी पंद्रह अगस्त पर भी बांटी गई थी और आने वाले रक्षाबंधन पर भी काफ़ी सारे राज्य ये जो चाबियां हैं ये गरीब परिवारों को बांटने वाले हैं। उसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, उन महिलाओं को बड़ा तोहफा मिलने वाला है जो महिलाओं की पहला अगर बच्चा जन्म लिया है उनको पाँच हज़ार रुपये से बढ़ा करके आठ हज़ार रुपये तक देने की तैयारी में है और आठ हज़ार रुपये अब आपको मिलने वाले हैं। कुछ योजनाएं थी जो कि आपको कैसी लगी मुझे लाइक और शेयर करके जरूर बताइएगा। चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।